Hello everyone, I hope all are feeling well. और इस वीडियो में हम लोग विश्व इतिहास की झलकियाँ यानी कि Glimpses of World History, विश्व इतिहास की झलक 1934 में Jawaharlal Nehru द्वारा प्रकाशित एक पुस्तक है। पुस्तक का उपशीर्षक उनकी बेटी के लिए आगे के पत्र जेल में लिखा गया है और इसमें युवा लोगों के लिए इतिहास का एक मनोरंजक विवरण शामिल है, जिसके लेखक है Jawaharlal Nehru और जो इनका स्टाइल है वो इतिहास का है। प्रकाशक Penguin पुस्तकें है। प्रकाशन की तिथि 1934 है। और उसके बाद पृष्ठों की संख्या करें तो ग्यारह सौ बानवे है। अब इसकी प्रसंग की बात करते हैं। यह विश्व इतिहास पर 1930 और 1933 के बीच ब्रिटिश भारत की विभिन्न जेलों में लिखे गए एक सौ छियानवे पन्नों का संग्रह है। नैनी और बरेली जेलों के साथ साथ देहरादून में अरब सागर में यह एक इटालियन स्टीमर पर दो पत्र लिखे गए थे। ये पत्र उनकी युवा बेटी Indira को संबोधित थे और उनका उद्देश्य उनके विश्व इतिहास के परिचित कराना था। वे 1928 में उनके द्वारा भेजे गए पत्रों की अगली कड़ी थे, जिन्हें एक पिता द्वारा उनकी बेटी को लिखे गए पत्रों के रूप में प्रकाशित किया गया था। पत्रों की शुरुआत उस पत्र से होती है जो अपनी बेटी को उसके जन्मदिन पर भेजता है। वो कहता है कि वह जेल से उसे कोई भी सामग्री उपहार नहीं भेज पाने से दुखी है, इसलिए वह उसे कुछ ऐसा देने की कोशिश करेगा जिसमें वो खर्च कर सके अपने दिल से लिखे पत्रों की एक श्रृंखला। जैसा कि यह अलग-अलग जेलों में लिखा गया है, उनके पास अपने व्यक्तित्व नोट्स के अलावा संदर्भ पुस्तकों या पुस्तकालयों का बहुत कम सहारा था। यह पत्र वास्तव में उनकी बेटी को नहीं भेजे गए थे और 1933 में जेल से रिहा होने तक उन्हें अपने पास रखा। सामग्री की बात करें तो इतिहास, इतिहास के पन्नों में समसामयिक और व्यक्तिगत घटनाओं, उनके या उनके दोस्तों, सहकर्मियों या परिवार के सदस्यों के साथ घटित घटना का जिक्र होता है। कभी कभी यह शैली आनंद भवन में रहने वाली अपनी बेटी के साथ अंतरंग बातचीत की होती है, जिसमें वह उसकी प्रतिक्रियाओं और इसे पढ़ते समय उसकी भावनाओं का भी अनुमान लगाता है। अन्य समय में उन्होंने विश्व इतिहास की गहन दार्शनिक व्याख्या प्रदान की। कुछ पत्र दैनिक आधार पर लिखे जाते थे और कुछ में हफ्तों या महीनों के बीच अंतर होता। Nehru ने अपनी प्रस्तावना में कहा कि अंग्रेजी लेखक H G Wells the outline of history का काम पर बड़ा प्रभाव था। पुस्तक में प्राचीन ग्रीस पद से लेकर पुस्तक लिखने के समय तक मानव जाति के इतिहास के महत्वपूर्ण पहलू शामिल हैं। जब Nehru को एक नए बड़े संघर्ष उत्पन्न होने की आशंका थी। बाद में संस्करणों ने Nehru ने 20वीं सदी की घटनाओं पर कुछ पत्रों के अंत में नोट्स जोड़े, जिसमें नवंबर 1938 में किए गए अपडेट के साथ एक पोस्ट स्क्रिप्ट भी शामिल थी। नेशनल हेराल्ड के लिए अरुण शर्मा के लेख के अनुसार Nehru की किताबें उनके अंदर की विचारक, दार्शनिक और एक इतिहास को प्रकट करती है। विश्व इतिहास की झलक के साथ इतिहास के एक समग्र विश्व दृष्टिकोण की वकालत की गई। शर्मा लिखते हैं कि Nehru का मानना था कि इतिहास को मानव सभ्यता की कहानी के रूप में पढ़ाया और समझाया जाना चाहिए, क्योंकि यह दुनिया के विभिन्न हिस्सों में विकसित हुई। इसे गैर यूरोकेंद्रित कोण से इतिहास लेखन के पहले प्रयास में से एक माना जा सकता है। या मनुष्य की प्रगति की ओरिएंटल व्याख्या के रूप में विशेष रूप से चंगेज खान और मंगोल विजय पर उनके पत्र पर उस काल की प्रमुख यूरोपीय अवधारणाओं के विपरीत है। मंगोल साम्राज्य, जिसे Nehru ब्रिटिश साम्राज्य से बड़ा था और लंबा समय तक चले के बारे में अपना परिचय देते हुए उन्होंने लिखा कि यूरोप की महानता को न पहचानना मूर्खतापूर्ण होगा, लेकिन एशिया की महानता को भूलना भी उतना भी मूर्खतापूर्ण होगा। और वो आगे कहता है कि बिना किसी संदेह के चंगेज इतिहास का सबसे महान सैन्य प्रतिभा और नेता सिकंदर और सीजर उसके सामने छोटे लगते हैं। अमेरिकी इतिहासकार जैक वेदरफोर्ड के अनुसार अठारहवीं शताब्दी के बाद संभवतः यह मंगोल साम्राज्य का पहला पूर्ण मूल्यांकन था। उन्नीस सौ उनचालीस के बाद के संस्करणों में ब्रिटिश कार्टूनिस्ट जेफ होरेबिन द्वारा डिजाइन किए गए पचास मानचित्र शामिल हैं। इंटरनेशनल अफेयर्स की एक समीक्षा में इसे दुखद बातचीत के रूप में वर्णन किया गया है, जिसमें दर्शन और राजनीतिक पर विचार शामिल है जो इस असाधारण रूप से सहमत पुस्तक बनाते हैं। सूत्रों से पता चला है कि Nehru जवाहरलाल विश्व इतिहास की झलकियाँ Penguin बुक्स इंडिया की है। तो ये था आपका glimpses of Indian world history.